तेजी से नोट करो इसमें आसानी से समझ तो गया होगे तुम लोग कि क्या करना है कर्फ का एक्वेशन दिया रहेगा कर्फ को डिफ्रेंशियेट करना है डिफ्रेंशियेट करके स्लोप ऑफ टेंजेंट निकालना है अलफा बीटा पॉइंट था तो अलफा बीटा इसमें प कि यhelp on the कि सब्सक्राइब करेगा थिस्था सब्सक्राइब करेगा कर रहा है करव को सेटिस्फाइग किया है यह हमारा सेकंड एक्वेशन अब यह दोनों एक्वेशन को सॉल्ब करेंगे तो अल्फा निकल जाएगा यहां पर अल्फा की बेल्यू आई प्लस माइनस पर अब एक बार प्लस बन लेकर निकाले बीटा तो बीटा हमारा आया तू बीटा हमारा आया तू प्लस बन लेकर निकाले तो बीटा टू आया यहां पर आया बीटा टू और अल्फा बराबर माइनस बन लेकर निकाले तो बीटा बराबर माइनस टू आया ठीक है यहां पर बीटा हमारा आया है माइन प्लस टू और फिर उसके बाद अगला केस हम ल तो देखेंगे कोशन पर आ रहे हैं ठीक है अगला कुशन हमारे पास कह रहा है देखो के ध्यान से the question is very simple question तो simple है लेकिन तरीका वही है कि advance question पूछ दिया है कह रहा है अब find the equation of tangent to the curve equation of tangent to the curve 3x square minus y square is equal to 8 which passes through which passes through the point which passes through the point 4 by 3 comma 0 तिक है अब देखो इस question को हम समझना होगा पहले can I find the equation of tangent to the curve which passes through the point इतना यह नहीं कहा है कि यह पॉइंट जो है वो कर पे लाई कर रहा है सर्व at the point देखो है कि नहीं से पहले वाला question देखो at the point है कि नहीं देख करके बताओ ना yes sir at the point का मतलब point curve पर है at the point का मतलब point कहां पर है curve पर तो इस point अभी point हमको दिया वा नहीं अलफा बीटा है और tangent जो है एक point से pass कर रहा है जिसका coordinate है 4 by 3 comma 0 इस सवाल का मतलब यह है देखो आया बास समझ में अगर at the point जिखा रहता ना which passes through the point ना लिख करके लिखा रहता at the point तो यह अलफा बीटा का value होता यह अलफा हो जाता यह बीटा हो जाता यानि यह x1 बन जाता यह y1 बन जाता यह हमारा x1 काम करता यह y1 काम करता जो कि अभी ऐसा नहीं होगा अब देखो कैसे बनाएंगे तो हमारे पास जो equation है 3x square minus y square बड़ाबर 8 इसको differentiate करेंगे तो 3 to 6x minus 2y और y का हो गया हमारा d by by dx और 8 का 0 हो जाएगा यहां से d by by dx निकालो d by by dx is equal to minus 6x यहां पर minus 2y ले ले तो d by by dx is equal to 3x square 2 यह आया और हम लोग का point है alpha बीटा एक मिट 3y हो जाएगा तो यह आया हमारा slope of tangent d by by dx किस point पर alpha और बीटा पर तो 3 alpha अपन बीटा यही हो जाएगा इसको हम लोग slope of tangent बोलें अब आई equation of tangent पर इसके बाब यहां है इधर equation of tangent क्या होता equation y minus y1 is equal to slope of tangent x minus x1 value डालिए y minus y1 तो y1 हमारा बीटा है यह हमारा x1 y1 की तरह काम करेगा यह x1 और यह y1 y slope of tangent तो 3 alpha अपन बीटा x minus x1 तो alpha अब हमारा tangent जो है वो पास कर रहा है 4,3 से तो इस पॉइंट से अगर tangent पास कर रहा है तो y के जगा पर 0 रखेंगे 0 minus beta is equal to 3 alpha upon beta is equal to 4 by 3 minus alpha इसको multiply कीजे और simplify कीजे बीटा को इस तरफ ले आए तो बीटा स्क्वेर हो जाएगा minus beta square is equal to 4 alpha minus में 3 alpha square ऐसा होगा ना तो beta square हमारे पास आ गया 3 alpha square minus 4 alpha पास समझ में आया देखो ऐसा आएगा ठीक है अब यहाँ पे आ रहे है इसके बाद यहाँ पर है since alpha beta also lies on curve also lies on curve curve पर लाई कर रहा alpha beta तो curve को satisfy करेगा तो 3 alpha square minus beta square is equal to 8 यहाँ से beta square ने कालो कितना आ जाएगा 3 alpha square minus 8 इसको second expression from first and second first and second से अगर हम लोग देखते हैं तो 3 alpha square minus 8 बड़ाबर होगा 3 alpha square minus 4 alpha के तो यहाँ से हमारा पता चला माइनस 4 alpha बड़ाबर एक तो alpha बड़ाबर माइनस 8 इसको थोड़ा सा हम लोग तो 3 into 2 का स्कोर माइनस 8 तो कितना है जी बीटा स्कोर चार ते बारा बारा में से आठ गया तो तो चार बीटा बराबर आया हमारा प्लस माइनस 2 तो अलफा मिल गया रहो तो हम लोग को slope भी चाहिए तो अब question फोड़ा और लंबा हो गया अब इस case में अब हम लोग को slope निकालना पड़ेगा तो पहला point लेते हैं at point 2,2 slope of tangent तो देको slope of tangent यही है ना इसको कुछ ए नंबर दे दो slope of tangent तो 3 alpha बटा बीटा था तो 3 into 2 बटा 2 तो यह आगया 3 equation of tangent तो alpha बीटा तो पता ही है equation of tangent equation of tangent कितना हो जाएगा y-y1 is equal to slope of tangent x-x1 value डालते हैं तो y-2 is equal to 3 into x-2 अब हमारे पास overall answer आगया y-2 is equal to 3x-6 सबको एक तरफ लेया ना that is 3x-y-4 बटाबर 0 यह आगया एक equation एक answer यह हुआ point 2 है तो दो answer आएगा at point 2, minus 2 तो इस जगा भी slope of tangent निकालो तो slope of tangent आजाएगा हमारा 3 into 2 बटा minus 2 तो यह आगया minus 3 ठीक है slope of tangent आगया minus 3 अब यहां से फिर equation निकालो equation of tangent y-y1 is equal to slope of tangent x-x1 value डालो y-y1 y-1 हो गया हमारे पास minus 2 plus 2 हो जाएगा slope of tangent minus 3 x minus 2 इसको multiply करो y plus 2 is equal to minus 3x plus 6 सबको एक तरफ लेया आगया तो कितना आ गया तो यह overall आ गया 3x plus y minus 4 बड़ाबर 0 देखो इतना आ रहा है ना इस question को भी अच्छे से note कर लो यह question भी बहुत important question की category में है और यह मेंस के एक्जाम में भी आ रखा है एक बार और cbsc में यह आया था आपको यह cbsc के 2013 के कंपार्ट पेपर में था कंपार्टमेंटल का पेपर में था यह हमारे पास एक करब दिया वाए 3x square minus y square बड़ा बड़े इसमें एक देखरों यह tangent is एच the data which is एक है वाइंट से पास कर रहा है और हमको यह नहीं पता है कि वो कर पर किस पॉन्ट पर कुब कर निए उखको किया कर्णा क only TRABPT यह आउं को नहीं पता यह पॉन्ट जब तक नहीं पता रहेगा तब तक हम एक्वेशन नहीं सक्टे तों waktu अलफा बीटा निकालना पड़ जाएगा तो क्या करेंगे तो सबसे पहले हम लोग किये कि कर्व को differentiate किये यहां से देखो कर्व को हम लोग क्या किये differentiate differentiate किये कि हमारे पास d y by d x आया 3 x upon y 3 x upon y तो slope of tangent हमारे पास निकल गया d y by d x alpha बीटा 3 alpha upon beta ठीक है तो यह हमारा slope of tangent आ गया अब हम लोग equation of tangent चलते हैं तो y minus y1 यहां पर देखो equation of tangent पर y minus y1 is equal to slope of tangent x minus x1 तो हमारा x1 y1 वही point होता है जो कर्व पर भी होता है ना तो यह x1 यह y1 की जगा काम करेगा y1 के जगा beta x1 की जगा alpha तो overall answer जो हम और slope of tangent 3 alpha by beta बीटा यह आ गया equation of tangent यह हमारा equation of tangent आ गया अब यह tangent जो है देखो 4 by 3,0 से तो pass कर रहा है ना 4 by 3,0 से pass कर रहा है तो x coordinate यह हुआ y coordinate यह satisfy तो करेगा ना जो जिस से तुम जिस घर में रहते हो तो उस घर में सब तो तुमको जानता होगा ना तो बिल्कुल वैसा ही यह ऐसे है तो 4 by 3,0 x और y coordinate satisfy होगा put कर दिए x और y coordinate की जगा यहां से beta और alpha का एक relation आया हमारे पास इसको relation 1 नाम दे दिए अब यह दो variable का relation है तो हमको क्या सेटिस्फाइ करेगा तो अब यहां चले आए since alpha beta since alpha beta also lies on the curve it will also satisfy the curve it means 3 alpha square minus beta square बड़ा बर 8 यहां से हम लोग beta square की value निकालेंगे जो हमारे पास आगे 3 alpha square minus 8 यह आ गया second expression देखो यह भी beta square का value है और यह भी beta square का value है देख रहे हो यह भी beta square का value यह भी 1 और 2 से यह दोनों आपस में बड़ाबर होगा यहां से हम लोग alpha निकाल लिए तो alpha हमारे पास आ गया 2 alpha की value place करके चाहे तुम second equation का use करो चाहे first equation का use करो आएगा इतना ही तो beta square 4 आया beta बड़ाबर plus minus 2 आया तो हमारे पास दो point obtained हो यह एक point पर tangent नहींए tangent दो point पर है 2,2 पर भी है और 2,-2 पर भी है तो हम लोग इसको point 1 ले ले और इसको point 2 ले ले दोनों point को सोचना पड़ेगा तो पहले point 1 ले at point 2,2 पर tangent का slope निकाले 3 आया equation निकाले अलफा बीटा अब यह ही है ना यह हमारा alpha यह हमारा बीटा फूट कर दिये निकल गया tangent का slope अब दूसरा point ले 2,-2 tangent का slope निकाले minus 3 आया equation निकाले we have two tangent in such case इस case में हमारे पास 2 tangent होंगे इसको note कीजे सारे बच्चे तेजी से